हेलो गाईज, डॉक्टर ट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है आसा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुस होंगे आपनी कई बार सुना होगा कि स्किन केयर रूटीन में फेस मिस्ट को भी सामिल जरूर करना चाहिए लेकिन कई लोगों को नहीं पता होता है कि फेस मिस्ट होता क्या है और ये किस काम आता है ऐसे में वो फेस मिस्ट का इस्तिमाल नहीं कर पाते हैं फेस मिस्ट के फाइदे जानने से पहले हमको जानना होगा कि फेस मिस्ट होता क्या है फेस मिष्ट एक तरह का स्प्रे होता है, ये हब्स और अलग अलग तरह की नेचुरल चीजों से बना होता है इसकिन को हाइडरेट करने के लिए फेस मिष्ट का इस्तेमाज चेरे पर चरूर करना चाहिए आप अपनी स्किन के हिसाब से एलोवेरा जेल, ग्रीन टी, रोजवाटर से बने हुए फेस मिष्ट मार्किस से खरीज सकते हैं या उसके बजाए आप इसे घर पे भी तयार कर सकते हैं अब बात करेंगे फेस मिष्ट के फायदों की फेस मिष्ट में एंटी ऑक्सिडेंट होते हैं जो फेस पर इस्प्रे करने से इसकिन में गिलो लाते हैं साथ ही जुड़ियों और फाइन लैंस को भी खतम कर देते हैं इसके अलावा चेरे पे मौझूद बलैक स्पोर्स को कम करने के साथ साथ ये ओपन पोर्स की प्रोब्लम को भी कम करते हैं इतना ही नहीं मैकप से पहले चेरे पर फेस मिष्ट स्प्रे करने से मैकप भी बहुत लंबे साइम तक टिका रहता है अब बात करेंगे फेस मिष्ट को घर पर कैसे तयार करें सबसे पहले आधा कटोरी चावल लें और उन्हें अच्छे से धोलें याद रखें चावलों को धोने के लिए ठंडे पानी का यूज करें जब चावल अच्छे से धुल जाएं तो इसमें दुगनी मात्रा में पानी मिलाएं यानि कि आधा कटोरी चावल में एक कटोरी पानी मिलाएं पानी ठंडा होना चाहिए अब नीबू की छोटी छोटी गोल स्लाइस करके इसमें काट कर डाल दें और इसे दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें उसके बाद नीबू को इसमें निचोड़ें और चाव लोगो थोड़ा थोड़ा सा क्रस्ट करें इसके बाद इसे च्छान कर इस पानी को निकाल लें अब आपका फेस मिस्ट तैयार है और इसे आप अपने चेहरे पर एपलाई कर सकते हैं आपको आज की जानगारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद